हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, जो आज आपकी वर्कशीट है क्लास सेवन्थ की सामाजिक विज्ञान भूगोल वर्कशीट नंबर ट्वेंटी और डेट है सत्रह बारह दो हज़ार बीस और टॉपिक है आपका वायु। जब जल पृथ्वी एवं विभिन्न जलाशयों से वाष्पित होता है, वाष्पित का मतलब जब भाप बनती है उसकी, तो यह जल वाष्प बन जाता है। वायु में किसी भी समय जल वाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। आर्द्रता यानी कि जो नमी बन जाती है वायु में। जब वायु में जल वाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है तो उसे हम आर्द्र दिन कहते हैं। जो आपने देखा होगा कि जुलाई और अगस्त के दिनों में हमारे जो वायु है पसीना नहीं सुखा पाती है और चिपचिपा चिपचिपा महसूस होता है, अर्थात उस समय वायु में नमी होती है और उन्हीं दिनों को हम क्या कहते हैं, आर्द्र दिन कहते हैं। जैसे जैसे वायु गर्म होती जाती है इसकी जल वाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ती जाती है। अर्थात जब वायु में नमी ज़्यादा होती है तो वो जल वाष्प को कम धारण करती है, लेकिन जब वायु बहुत ज़्यादा गर्म बहने लगती है, गर्म होती है, तो वो जो जल वाष्प होता है यानी भाप जो होती है उसको ज़्यादा ग्रहण करने की उसमें क्षमता बढ़ जाती है और इस प्रकार यह और अधिक आर्द्र हो जाती है। आर्द्र दिन में कपड़े सूखने में काफ़ी समय लगता है एवं हमारे शरीर से पसीना आसानी से नहीं सूखता और हम असहज महसूस करते हैं। जब आर्द्र दिन होते हैं, वायु में नमी अधिक होती है तो कपड़े भी सूखने में टाइम लगाते हैं, क्योंकि वायु में नमी होती है और जो कपड़े हैं वो पहले से ही गीले होते हैं तो उनको सूखने में समय लगता है। लेकिन जब वायु गर्म होती है तो हमारे कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं। इसके बाद है वर्षण के प्रकार। वर्षण यानी वर्षा, तो पहला दे रखा है आपके चित्र में संवहनी वर्षा, दूसरा चक्रवाती वर्षा और तीसरा पर्वतीय वर्षा। अब जो संवहनी वर्षा होती है वो देखिए क्या होती है। गर्म वायु जो है ये ऊपर की तरफ उठ रही है और ये जो बादल हैं यानी पानी से भरे हुए ये यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जब गर्म वायु उठती है ऊपर को तो ये बादलों से टकराती है और पानी बरसने लगता है। इसे बोलते हैं संवहनी वर्षा। चक्रवाती वर्षा, बादल यहाँ पर एकत्रित हो रहे हैं और इधर से आप देख रहे हैं ये एरो जो लगा हुआ है ये ठंडी वायु है, ठंडी वायु बादलों से टकराती है और इधर यानी नीचे से ऊपर की ओर गर्म वायु उठती है, जिससे कि ठंडी वायु और गर्म वायु दोनों तरफ से जब आती हैं और बादलों पर दबाव बनाती हैं तो ये चक्रवाती वर्षा कहलाती है, बादल जब बरसने लगते हैं। उसके बाद है पर्वतीय वर्षा। पर्वतीय वर्षा आप देखिए कि जो बादल हैं वो जा रहे हैं और जो ये मॉइस्ट एयर है यानी कि जो आर्द्रता भरी जो वायु है वो भी जा रही है, मतलब इन बादलों में जो पानी है वो भरा हुआ है और ये पर्वत से टकराते हैं बादल। जो ये मॉइस्ट एयर है ये बादलों को इधर की तरफ प्रेशर बनाती है, दबाव बनाती है और जो पर्वत हैं, पर्वतों से ये बादल टकराते हैं और यहीं पर्वतों से टकरा करके ये वर्षा कर देते हैं। तो ये होती है आपकी पर्वतीय वर्षा। अब नीचे देखिए, ये जो पहला पॉइंट है, जब जलवाष्प ऊपर उठता है तो यह ठंडा होना शुरू हो जाता है। जलवाष्प संघनित होकर, संघनित मतलब एकत्रित होकर, ठंडा होकर जल की बूंदें बनाते हैं। बादल इन्हीं जल बूंदों का ही एक समूह होता है। जब जल की ये बूंदें इतनी भारी हो जाती हैं कि वायु में तैर ना सकें, तब ये वर्षण के रूप में नीचे आ जाती हैं, यानी वर्षा होनी शुरू हो जाती है। दूसरा पॉइंट है इसका, आकाश में उड़ते हुए जेट हवाई जहाज अपने पीछे सफ़ेद पथ चिन्ह छोड़ जाते हैं। जब आपने देखा होगा कि कई बार जब जेट विमान उड़ते हैं तो एक सफ़ेद रंग की पट्टी या धुआं सा पीछे एक पट्टी सी या सड़क सी बनती चली जाती है, तो उसे हम बोलते हैं पथ यानी रास्ता। इनके इंजनों से निकली नमी संघनित हो जाती है यानी एकत्रित हो जाती है। वायु के गतिमान न रहने की स्थिति में यह संघनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है। पॉइंट तीन है, पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण वर्षा कहलाता है। ज़्यादातर भौम जल यानी कि भूमि में जो एकत्रित जल होता है वो वर्षा जल से ही प्राप्त होता है। जब बारिश होती है तो बारिश होने के बाद जो कच्ची ज़मीन जहाँ पर होती है, खेत हो गए, नदी हाँ हो गई, उनमें ये जल गिरता है और वो धरती के अंदर चला जाता है, उसी को ही भौम जल कहते हैं। पौधे जल संरक्षण में मदद करते हैं। जब पहाड़ी पार्श्वों से पेड़ काटे जाते हैं, वर्षा जल अनावरत पहाड़ों से नीचे बहता है। यानी कि कहने का मतलब है जब पहाड़ी एरियो में जो पेड़ होते हैं और जब हम उन्हें काट देते हैं तो वो वहाँ पर जब पानी बरसता है तो वो नीचे ढलानों से आता जाता है, क्योंकि जो पेड़ की जड़ें होती हैं जो मिट्टी को पकड़े हुई होती हैं, तो जब वर्षा होती है तो वो पानी धीरे धीरे भूमि के अंदर चला जाता है। लेकिन जब पेड़ काट दिए जाते हैं तो क्या होता है, वो वर्षा जल जो है वो धीरे धीरे जब बारिश होती है तो पहाड़ों से नीचे की तरफ आ जाता है।
एवं निचले इलाकों में बाढ़ का कारण बनता है। पॉइंट चार है, पौधों तथा जीव जंतुओं के जीवित रहने के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है। इससे धरातल को ताज़ा जल प्रदान होता है। यदि वर्षा कम हो तो जल की कमी तथा सूखा हो जाता है। इसके विपरीत अगर वर्षा अधिक होती है तो बाढ़ आ जाती है। ये यहाँ पर आपको एक ये चित्र दिखाया गया है, वर्षा मापक, इससे वर्षा को मापते हैं। इससे अगला, क्या आप जानते हैं वर्षण के दूसरे रूप कौन-कौन से होते हैं? यहाँ पर बताया गया है हिम यानी जो बर्फ गिरती है वो, और संवृष्टि तथा ओला, और ओस जो होती है वो भी, और ओला जो रूप में हम कहते हैं कि ओले गिर रहे हैं बर्फ़ के रूप में वो भी, ये सब वर्षण के ही रूप हैं। तो यहाँ पर आप प्रश्न उत्तर देखेंगे हम। पहला प्रश्न है, वर्षा के प्रकारों का वर्णन कीजिए। प्रश्न दो, वर्षा के दिनों में गीले कपड़ों को सूखने में अधिक समय क्यों लगता है? प्रश्न तीन, आपके अनुसार दिल्ली में किस माह में वर्षा सबसे अधिक होती है? प्रश्न चार, वर्षा के दिनों में आपके द्वारा अनुभव की गई किसी महत्वपूर्ण घटना का वर्णन कीजिए। तो इनके उत्तर हैं, वर्षा के प्रकारों का वर्णन कीजिए। उत्तर है, वर्षा के तीन प्रकार होते हैं। पहला संवहनीय वर्षा, दूसरा चक्रवाती और तीसरा पर्वतीय वर्षा। प्रश्न दो है, वर्षा के दिनों में गीले कपड़ों को सूखने में अधिक समय क्यों लगता है? इसका उत्तर है, वर्षा के दिनों में कप, गीले कपड़ों को सूखने में अधिक समय इसलिए लगता है क्योंकि वायु में आर्द्रता अर्थात नमी अधिक होती है। एक बार फिर से देखेंगे, वर्षा के दिनों में गीले कपड़ों को, यहाँ पर आप गीले कपड़े लिख लेंगे, गीले कपड़ों को सूखने सूखने में अधिक समय इसलिए लगता है क्योंकि वायु में आर्द्रता अर्थात नमी अधिक होती है। प्रश्न तीन है, आपके अनुसार दिल्ली में किस माह में वर्षा सबसे अधिक होती है? इसका उत्तर है, हमारे अनुसार दिल्ली में जुलाई और अगस्त के माह में वर्षा सबसे अधिक होती है। प्रश्न चार है, वर्षा के दिनों में आपके द्वारा अनुभव की गई किसी महत्वपूर्ण घटना का वर्णन कीजिए। उत्तर है, मैं और मेरे मित्र विद्यालय से छुट्टी होने पर घर आ रहे थे कि अचानक रास्ते में तेज वर्षा होने लगी और हम सब पूरी तरह से भीग गए थे। वर्षा इतनी तेज थी कि सड़कों पर घुटनों तक पानी भर चुका था। हम बड़ी मुश्किल से घर तक पहुँचे। तो बच्चों, ये थी आपकी वर्कशीट।